इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप आउटलुक में अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में आउटलुक में किसी को ईमेल भेज रहे हैं या फिर कोई आपको ईमेल भेज रहा है तो आप भेजने के टाइम सामने वाले को जा नहीं रहा है या कोई आपको भेज रहा है तो आपका ईमेल ही आपको नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। तो सबसे पहले आप अपने आउटलुक को ओपन कर लें, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले एक चीज़ मेक श्योर करें, यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा आउटबॉक्स का, तो इस पे आ जाएं और यहाँ पर आपको देखना है कोई ऐसा ईमेल जो बहुत बड़ी फाइल हो या फिर आपने देखिए कोई बड़ी फाइल किसी को भेजी हो और वो सामने वाले के पास नहीं गई हो और ना जाने के बजाय यहाँ पर वो आउटबॉक्स में आ गई हो। देखिए यहाँ पे तो खाली है अभी, बट हो सकता है आपकी यहाँ पर कोई फाइल हो जो यहाँ पर आ गई हो और वो फाइल बड़ी भी हो, तो उसकी वजह से पूरा स्पेस घेर लेता है और उसकी वजह से ही आपका जो ईमेल है ना तो सेंड होता है ना रिसीव होता है। तो अगर आउटबॉक्स में कोई भी ऐसी ऐसा ईमेल है तो आप उसे डिलीट कर दें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ इतना समझे होंगे आप। और इसके बाद आप एक बार इनबॉक्स अपना चेक कर लें, क्योंकि इनबॉक्स में भी बहुत ज़्यादा ईमेल होते हैं जिसकी वजह से आप ईमेल ना तो भेज पाते हैं ना तो रिसीव कर पाते हैं। तो अगर आपके इनबॉक्स में देखिए यहाँ पर कितने ईमेल्स हैं मेरे इनबॉक्स में, आप देख सकते हैं 48,000 से भी ज़्यादा ईमेल्स हैं। तो अगर आपके भी बहुत ज़्यादा ईमेल्स हैं तो आप ईमेल्स को डिलीट कर दीजिए, ठीक है, आप डिलीट कर दीजिए। एंड इसके बाद एक दूसरा स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, आप फाइल एक्सप्लोरर में जाएं और यहाँ पर जो दिस पीसी सी ड्राइव है, सी ड्राइव देखें कभी फुल ना हो, यहाँ पर रेड ना हो, आपको पच्चीस जी बी या तीस जी बी तो खाली होना ही चाहिए, ठीक है, ये मेक श्योर ज़रूर कर लें। अब यहाँ पर बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है, आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है एक बार और यहाँ पर सर्च करना है सर्विसेज डॉट एम एस सी। तो आपको यहाँ पर सर्विसेज की ऐप दिख जाएगी, इसे आप ओपन कर लें। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर नज़र आएगा, देख सकते हैं आप। तो ये जैसे ही ओपन होता है इसे मैं मैक्सिमाइज़ कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पर नीचे आना है, जी के सेक्शन में आना है। आ, ये रहा जी का सेक्शन, यहाँ से स्टार्ट होता है। यहाँ पर हमें ढूंढना है Google update service, G U P date और गूगल अपडेट सर्विस ये वाला, ये दोनों हमें, इन दोनों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले इस पर आएँ और राइट क्लिक करें और प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें। यहाँ पर स्टार्टअप टाइप में ये ऑटोमेटिक होगा तो इस पर क्लिक करें, इसे डिसेबल कर दें।
अप्लाई करें और ओके कर दें। ठीक है, इसके बाद गूगल अपडेट सर्विसेज ये ऑप्शन होगा, इस पे आए। अब ये वाला ध्यान से देखें, यहाँ पर राइट क्लिक करें, प्रॉपर्टीज़ में आए, स्टार्टअप टाइप में मैनुअल होगा, डिसेबल कर दें, अप्लाई एंड ओके कर दें। ठीक है, ये दोनों डिसेबल हो जाते हैं, तो कट कीजिए यहाँ से। और इसके बाद बस आपको एक बार अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के बाद जैसे ही आप ऑन करेंगे, आउटलुक में आप कोई भी ईमेल भेजिए, मैसेजेस भेजिए, जाएगा और आएगा। उम्मीद करता हूँ आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।